Hello guys, welcome to Real Car Facts and कैसे आप सब लोग। तो गाइस, जैसा आपने देखा होगा, एक रीसेंट अपडेट आई है Ministry of Petroleum and Natural Gas in India की तरफ से। एक रिपोर्ट पब्लिश की गई है जिसमें बोला गया है कि दो हज़ार सत्ताईस तक सारे diesel cars को बैन कर दिया जाएगा। अगर आपके सिटी की पॉपुलेशन टेन लाख से ज़्यादा है तो उन सिटीज़ में दो हज़ार सत्ताईस के बाद अब diesel cars नहीं चलेंगी। ये प्रपोजल रखा गया है कमेटी की तरफ से गवर्नमेंट को। एंड अभी इस टाइम पे करेंटली जितने भी डीजल ओनर्स हैं या जो डीजल बायर्स है या जो लेना चाहते हैं diesel cars, उनके बीच में क्योस सा हो गया है कि यार ये क्या गवर्नमेंट की तरफ से प्रपोजल आ गया है। बट ये गवर्नमेंट को अभी ये सिर्फ एक प्रपोजल पहुंचा है, गवर्नमेंट ने अभी तक इसको एक्सेप्ट नहीं किया है। तो अगर आप भी डीजल ओनर हो, कार ओनर हो, तो आपको अभी इतना ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, because ये सिर्फ एक प्रपोजल है। एंड गवर्नमेंट को भी पता है कि अभी डीजल पे हमारी काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंसी है and government I don't think so ऐसा कोई डिसीजन लेगा अभी कि सारी diesel car ban कर देगा दो हज़ार सत्ताईस तक और हम लोग ई वी में शिफ्ट हो जाएंगे। Because जो प्रपोजल है वो इसीलिए किया गया है because अभी गवर्नमेंट चाहती है zero carbon carbon free city बनाना, तो इसीलिए ये प्रपोजल के तरह uh, कि डीजल कार को बैन किया जाए और ई वी में शिफ्ट किया जाए जल्दी से जल्दी। बट ई वी में अभी जल्दी से शिफ्ट होना इतना पॉसिबल नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर इतना ज़्यादा अच्छा नहीं बना हुआ है अभी ई वी का, और ना ही ऐसा लग रहा है कि हम लोग चार साल में इतना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर बना लेंगे ई वी का कि हम पूरी तरह से ई वी में शिफ्ट हो जाए। तो अभी तक ये पॉसिबल नहीं लग रहा है and I don't think so ये जो प्रपोजल रखा गया है गवर्नमेंट के पास, ये अभी गवर्नमेंट इसमें इस प्रपोजल को एक्सेप्ट करेगी। वैसे तो गवर्नमेंट को मेरी माने तो इसको स्ट्रेट अवे अभी डिनाई कर देना चाहिए था, because अभी हम इस कंडीशन में नहीं है कि हम डीजल को प्रॉपर बैन करके हम सीधे ई वी में शिफ्ट हो जाए। जैसे यार आपने देखा होगा, कई बार हमने सुना भी है, पहले भी हम सुनते आ रहे हैं और अब देखा भी हमने कई टाइम से देख रहे हैं कि गवर्नमेंट का पूरा प्लान है कि अगर ई वी में इन फ्यूचर हमें ई वी में ही शिफ्ट होना है and E V is the future, जो आप कई बार पहले भी सुन चुके होंगे गवर्नमेंट के रिपोर्ट्स में भी एंड आप कई एक्सपर्ट से भी सुन चुके होंगे कि ई वी ही हमारा फ्यूचर है एंड हमें ई वी में ही जाना होगा एक टाइम के बाद। बट वो टाइम के लिए अभी थोड़ा टाइम है, अभी हम ऑल ऑफ अ सडन इतना जल्दी ये मेजर डिसीजन नहीं ले सकते कि चार साल के अंदर हम डीजल कार बैन कर दें एंड सीधे ई वी में शिफ्ट हो जाए, तो वो होना अभी पॉसिबल नहीं है। तो इस रिपोर्ट की वजह से यार कुछ काफ़ी सारे कॉन्सिक्वेंसेस देखने को मिल रहे हैं, because जो करंटली डीजल कार ओनर हैं या जो लोगों के पास डीजल कार है और वो अपनी कार रीसेल करना चाहते हैं, तो मार्केट में उनकी रीसेल वैल्यू काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई है। Because ये जो मार्केट ये रिपोर्ट पब्लिश हुई है मीडिया में, इसके बाद काफ़ी ज़्यादा चेंजेस आ गए हैं गाड़ियों की रीसेल वैल्यू में एंड डीजल कार की रीसेल वैल्यू काफ़ी डाउन हो चुकी है इस रिपोर्ट के बाद। तो मेरा मानना है अगर आप एक नए बायर हो और आप चाहते हो डीजल कार लेना, तो I don't think so यार आपको अभी ज़्यादा डीजल में इन्वेस्ट करना चाहिए, because चाहे भले ही मैं मानता हूँ कि अभी इतनी जल्दी ये बैन वगैरह का सीन नहीं होगा, डीजल कार चार साल में बैन नहीं होने वाली, बट अगर आप फ्यूचर देखोगे डीजल कार का तो वो इतना ज़्यादा क्लियर नहीं है, आ, आ, इतना ज़्यादा अनसर्टेन सा फ्यूचर है डीजल कार में। सो, अभी आप डीजल कार में इन्वेस्ट मेरे हिसाब से तो ना करें तो बढ़िया है। Rather than investing a diesel car you can go for a hybrid cars. Hybrid एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अभी करेंटली मैं बताऊं तो ईवी से बेटर ऑप्शन हाइब्रिड हो सकता है, और आपको अगर आप चाह रहे हो तो आप हाइब्रिड में अभी इन्वेस्ट uh, कर सकते हो, because hybrid cars अभी करंट सिचुएशन में अगर मैं बात करूं तो एक ईवी से बेटर ऑप्शन है, because इसमें आपको बैटरी प्लस पेट्रोल दोनों का ऑप्शन मिल जाता है एंड आप सिटी में बैटरी पे अपनी कार चला सकते हो एंड uh, इसके लिए ना कोई आपको चार्जिंग स्टेशन पे जाने की ज़रूरत है और ना ही आपको घंटों टाइम लगाने की ज़रूरत है चार्ज करने के लिए कार। तो हाइब्रिड एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है, अगर आप चाहो तो अपना जो भी इन्वेस्टमेंट है वो हाइब्रिड कार्स में कर सकते हो। ईवी कार्स वैसे भी अभी बहुत महंगी पड़ रही है, because E V की जो कॉस्ट आ रही है वो बहुत ज़्यादा है and I don't think so अभी हम लोगों के पास जो इतना हो गया यार कि लोग इतना ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर सके ईवी कार्स में। तो ईवी में अभी पूरी तरह से शिफ्ट होना मुझे नहीं लग रहा पॉसिबल है। सो गाइज मेरा बस इतना ही मानना है कि जो भी डीजल ओनर अगर अभी ये कार ओन कर रहे हो आप डीजल, अभी आपको इतना वरी करने की जरूरत नहीं है, because uh, ऐसा नहीं होने वाला कि चार साल के अंदर कोई डीजल कार बैन हो। एंड ये सिर्फ एक प्रपोजल है एंड I don't think से कि गवर्नमेंट uh, इस प्रपोजल को एक्सेप्ट करेगी। बट uh, यार आप मेरे को ये समझ नहीं आया, आपने प्रपोजल दे दिया बट uh, ये प्रपोजल कहीं से भी प्रैक्टिकल uh, नहीं लगा कि ये प्रैक्टिकली हो सकता है। वैसे इस प्रपोजल में बहुत सारी चीज़ें थी, ईवी से रिलेटेड भी बहुत सारी रिपोर्ट में बात कही गई थी, जो हम इंटरसिटी यूज़ कर रहे हैं ट्रांसपोर्टेशन वो ईवी में होना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें थी इसमें, ईवी ईवी से रिलेटेड भी थी काफ़ी सारी चीज़ें। बट जो चीज़ डीजल के लिए कही गई है वो होना अभी मुझे नहीं लगता पॉसिबल है। So I don't think so आपको ज़्यादा चिंता करने की ज़रूरत है अगर आप एक डीजल कार ओन कर रहे हो। बट हाँ, अगर आप एक न्यू बायर और आप चाहते हो डीजल कार लेना तो अभी फिलहाल इतना रुक जाइए, ज़्यादा आप मत कीजिए, because diesel का फ्यूचर सच में अनसर्टेन है गाइस। जैसे आपने देखा होगा कई ब्रांड्स ने, मारुति जैसे ब्रांड ने डीजल कार बंद कर दी है, होंडा ही अपनी आई ट्वेंटी डीजल डिसकंटिन्यू कर चुका है एंड हो सकता है मोस्ट प्रोबेबली कि वो अब बाकी क्रेटा वगैरह में भी डिसकंटिन्यू कर दे डीजल। एंड अब जैसे आप देख रहे हो बहुत सारे मैन्युफैक्चरर्स अब ईवी में शिफ्ट हो रहे हैं, टाटा ईवी में जा रहा है, होंडा आपने सुना होगा होंडा क्रेटा भी ईवी में आने का प्लान हो रहा है। तो मैन्युफैक्चरर्स जितने भी ब्रांड्स हैं सब ईवी की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। एंड चाहे तो अगर आप माने ना मानो डीजल से डिपेंडेंसी गवर्नमेंट को कम करनी है और इन फ्यूचर ये होगा ही होगा। सो, अगर आप न्यू बायर हो और आप चाहते हो डीजल कार लेना तो अभी थोड़ा रुक जाओ, Because diesel का फ्यूचर सच में अनसर्टेन है। अभी फिलहाल चार साल वाला बैन तो नहीं होने वाला। सो गाइज uh, बहुत छोटी सी वीडियो थी, uh, मैं चाहता, ये बहुत पहले से न्यूज़ आ रही थी, मैं सोच रहा था इसके बारे में वीडियो बनाना, बट मैंने सोचा फाइनली चलो uh, कुछ अपने पॉइंट्स रखूँ इस इस टॉपिक के बारे में। सो uh, मेरे ये कुछ पॉइंट्स थे, मेरी ओपिनियन थी एंड uh, जहाँ तक लग रहा है ये प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। ई वी में शिफ्ट हम इतनी जल्दी नहीं हो सकते चार साल के अंदर, और अभी हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर भी इतना डेवलप नहीं हुआ है कि हम ई वी पे टोटली शिफ्ट हो जाए और टोटली वो हो सकता है इन फ्यूचर हो ऐसा, और ऐसा होगा, बट अभी फिलहाल चार साल पाँच साल के अंदर तो ये नहीं होने वाला। तो that is that is for sure. So guys इस वीडियो में इतना ही। बहुत छोटी सी वीडियो बनाई मैंने आपके लिए, सिर्फ ये डाउट क्लियर करना था जो कि जो ये सब चल रहा है ना हल्ला वल्ला कि diesel car ban हो रही है, तो उसी के बारे में एक छोटी सी वीडियो था, यही डाउट क्लियर करना था। एंड सो गाइस इस वीडियो में इतना ही। uh, अगर आप इस चैनल में नए हो तो please subscribe to our channel, आपकी सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है एंड आपका एक लाइक एंड एक सब्सक्राइब हमें बहुत मोटिवेट करता है। So guys thank you so much and मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।